आज हम बनाएंगे Holi special suji mawa gujiya. Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बिल्कुल हलवाई स्टाइल गुजिया बनाकर तैयार करेंगे और ये गुजिया 15 से 20 दिन तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगी, ऐसे ही खस्ता और क्रिस्पी बनी रहेगी। बहुत सारे टिप्स आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करने वाली हूँ और Bina sanche के आप इस गुजिया को कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए जल्दी से इस खस्ता गुजिया को बनाना शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। दोस्तों, गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम मैदा इस तरह से एक बड़े बर्तन के अंदर डाल लिया है और इसे मैंने छान कर लिया है। और अब हम इसके अंदर मोइन लगाएंगे। तो मोइन लगाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा कप देसी घी लिया है और आप देख सकते हैं कि घी बहुत ज़्यादा मेल्ट नहीं है, हल्का सा जमा हुआ घी हमने लिया है। तो इसमें से मैं अभी आधा घी डाल रही हूँ, आधा घी हमने बचा लिया है। तो पहले इसे मिक्स कर लेते हैं। अगर हमें और घी डालने की ज़रूरत पड़ेगी तो वो घी भी हम इसके अंदर डाल देंगे। हाथों से इसे बढ़िया सा मिक्स कर लीजिए। और दोस्तों, घी का मोइन लगाने से गुजिया बहुत ज़्यादा खस्ता बनती है। वैसे आप इसके अंदर ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप घी डालेंगे तो गुजिया ज़्यादा खस्ता बनेगी, क्योंकि हलवाई इसके अंदर घी ही डालते हैं। तो चलिए, यहाँ पर घी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, तो जो बचा हुआ घी हमने रखा था वो आप इसके अंदर डाल दीजिए। तो सारा घी हम इसके अंदर डाल देंगे। टोटल हमने यहाँ पर आधा कप घी लिया है। तो बढ़िया सा हाथों से इसे मिक्स कर लीजिए और हाथों से आप इसे इस तरह से रब करते हुए मिक्स करेंगे तो मैदे के एक एक कण के अंदर घी अच्छे से लग जाएगा और गुजिया बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगी। तो चलिए इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेते हैं और मैं आपको बताऊंगी चेक करके किस तरह से आपको चेक करना है। तो देखिए, इस तरह से अगर हम इसकी मुट्ठी बांध कर देखते हैं तो इसका एक लड्डू सा बन रहा है, इसका मतलब हमने सही मोइन इसके अंदर लगाया है। तो चलिए अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका टाइट आटा लगाकर तैयार करेंगे। जिस तरह से आप मठरी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही आटा हमें यहाँ पर लगाकर तैयार करना है। तो पानी को थोड़ा-थोड़ा करके डालिए और इसका एकदम टाइट आटा लगाकर तैयार कर लीजिए। तो चलिए, हमने इसका आटा लगाकर तैयार कर लिया है और एकदम सख्त आटा हमने लगाकर तैयार किया है। और इसे मसल कर बढ़िया सा चिकना कर लीजिए और इसके बाद हम इसे ढक कर रेस्ट के लिए रखेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए इसे एक कपड़े से इस तरह से कवर कर दीजिए। तो कवर करने के बाद हम इसे ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। तब तक हम गुजिया के लिए stuffing तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर एक पैन रख लिया है और इसके अंदर हम एक चम्मच देसी घी डाल देंगे।
और गैस के फ्लेम को आप यहाँ पर लो कर लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, पंद्रह बीस काजू, पंद्रह बीस बादाम और पंद्रह बीस ही मैंने पिस्ता लिया था और उन्हें हल्का दरदरा सा कूट लिया है। आप चाहें तो उन्हें थोड़ा सा काट कर भी ले सकते हैं, यानी कि बारीक काट लीजिए। और इन्हें हल्का सा हम भून लेंगे, यानी कि रोस्ट कर लेंगे। इनको रोस्ट करने से एक तो गुजिया की शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी और दूसरा इनके अंदर एक क्रंचीपन आएगा, तो जब आप गुजिया खाएंगे तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा कलर वगैरह इनका चेंज नहीं करना है। जब ये भून जाता है तो बहुत अच्छी सी खुशबू इनमें से आने लगती है। तो चलिए कुछ सेकंड के लिए हमने इन्हें भून लिया है और बहुत अच्छी सी खुशबू इसमें से आ रही है। तो मैं यहाँ पर पंद्रह बीस ही यहाँ पर मैंने किशमिश ली है, ये भी डाल देंगे। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के अनुसार ले सकते हैं। तो इन्हें डालकर हल्का सा भून लीजिए, बहुत ज़्यादा हमें इन्हें नहीं भूनना है, बस कुछ सेकंड के लिए हमने किशमिश को भी इस तरह से चलाते हुए भून लिया है। तो चलिए किशमिश को भूनने के बाद यहाँ पर मैंने आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा लिया है और इसे भी हम लगातार चलाते हुए कुछ सेकंड के लिए लो फ्लेम पे भून लेंगे। दोस्तों अगर आपके पास सूखा नारियल है तो उसे आप ग्रेट करके यानी कि कद्दूकस करके यहाँ पर डाल दीजिए, वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मार्केट वाला लिया है, तो हम इसे लगातार चलाते हुए कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे और जब आप इसे भूनते हैं तो बहुत अच्छी सी खुशबू इसमें से आने लगती है। तो चलिए हमने इसे भून लिया है और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये चीज़ें जल्दी से ठंडी हो जाएं। तो मैं इसे एक बड़ी प्लेट में इस तरह से निकाल रही हूँ और इसे प्लेट में निकालने के बाद थोड़ा सा इस तरह से फैला दीजिए ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो चलिए इसी पैन के अंदर हम एक बड़ा चम्मच देसी घी और डाल देंगे और अब हम इसके अंदर सूजी को भूनेंगे। तो यहाँ पर घी हमने डाल दिया है और यहाँ पर मैंने आधा कप सूजी ली है। ये थोड़ा सा मोटी वाली सूजी मैंने ली है दोस्तों, आप चाहें तो बारीक सूजी भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो लगातार चलाते हुए हम सूजी को भूनेंगे। सूजी का कच्चापन निकल जाए और हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए, यानी कि हल्का सा इसका जो कलर है वो ब्राउन हो जाता है, गोल्डन सा कलर इसमें आ जाता है, तब तक हम इसे भूनेंगे। तो गैस का फ्लेम आप यहाँ पर बिल्कुल लो रखिए, लो फ्लेम पे ही हमें इसे इस तरह से भूनना है। तो चलिए इसे भून लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। और इसको भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ दो से तीन मिनट का समय ही इसको भूनने के लिए लगता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सूजी बढ़िया सा भून चुकी है, हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। तो चलिए अब हम इसे इसी प्लेट के अंदर निकाल देंगे जिसके अंदर हमने ड्राई फ्रूट्स को निकाला था। तो इन्हीं में आप इस सूजी को डाल दीजिए, सूजी भी ठंडी हो जाएगी।
आज हम बना रहे हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल मावा गुजिया। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने 400 ग्राम मावा लिया है और इसे हम पैन में डालकर भून लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी नमी वगैरह है वो ना रहे। तो आप इसे इस तरह से पैन में डालकर थोड़ा सा भून लीजिए। दोस्तों, मावा की दो रेसिपीज़ मैंने चैनल पे अपलोड की हैं। एक इंस्टेंट मावा जिसे हम मिल्क पाउडर से तैयार करते हैं और एक आप दूध से भी मावा बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो दोनों रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। आप चाहें तो चैनल पे जाके भी देख सकते हैं या फिर उन वीडियोस का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से भी उन्हें देख सकते हैं और इजीली घर में आप मावा तैयार कर सकते हैं। तो चलिए लगातार चलाते हुए हम इसे भून लेंगे ताकि इसके अंदर जो भी नमी वगैरह है वो निकल जाए। और दोस्तों, जब हम stuffing के अंदर इस तरह से मावा को थोड़ा सा भून कर डालेंगे तो गुजिया की शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। तो चलिए इसे इस तरह से चलाते हुए लो फ्लेम पे हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं और इसको भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में आप इसे बढ़िया सा भून सकते हैं। तो चलिए हमने इसे यहाँ पर भून लिया है और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। और जैसे ही ठंडा हो जाता है हम इसे इसी प्लेट के अंदर निकाल देंगे जिसके अंदर हमने stuffing रखी हुई है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर ठंडा करके ही लेनी है क्योंकि अब हम इसके अंदर पाउडर शुगर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप पाउडर शुगर लिया है और इसमें से मैं थोड़ा सा पाउडर शुगर इस तरह से बचा लेती हूँ। तो पहले हम इसे मिक्स कर लेते हैं। अगर हमें लगेगा कि मीठा कम है तो हम बाकी का बचा हुआ पाउडर शुगर भी इसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों, चीनी को आप मिक्सी में पीस लीजिए और पाउडर शुगर तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है और मुझे थोड़ा सा मीठा कम लग रहा था तो बचा हुआ पाउडर शुगर भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। यानी कि टोटल हमने इसके अंदर एक कप पाउडर शुगर ऐड किया है। हाथों से बढ़िया सा मिक्स कर लीजिए। और आप चाहें तो इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पर थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर आप इसके अंदर थोड़े से केसर के धागे भी डाल सकते हैं, उससे बहुत अच्छी खुशबू और टेस्ट बढ़ जाएगा। तो चलिए मैंने इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है और यहाँ पर stuffing जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो चलिए stuffing को मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम आटे को देख लेते हैं। आटे को हमने 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दिया था और आटा बढ़िया सा फूल कर सेट हो गया है। एक बार इस तरह से मसल कर इसे चिकना कर लीजिए और इसके लिए हमने टाइट आटा ही लगाकर तैयार किया है फ्रेंड्स। जब हम इसे ढककर थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए रखते हैं तो आटा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। तो चलिए अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्शन तोड़ लेते हैं और गुजिया तैयार करेंगे और बाकी आटे को हम कपड़े से फिर से ढक कर रख देंगे ताकि इसके ऊपर पपड़ी ना आ जाए और आटा ऊपर से ड्राई ना हो जाए। तो आप इसे ढक दीजिए और थोड़ा सा पोर्शन लेकर हम इसे थोड़ा सा इस तरह से रोल कर लेंगे और इसमें से छोटी-छोटी लोइयां इस तरह से तोड़ लेंगे।
नींबू से भी छोटी लोइयाँ हमें यहाँ पर बनाकर तैयार करनी है तो मैं थोड़ा थोड़ा पोर्शन ही लोई के लिए इस तरह से ले रही हूँ और जिस तरह से हम लोई बनाते हैं बिल्कुल आपको इस तरह से बना लेना है। तो देखिए यहाँ पर जो लोई हम बना रहे हैं वो बिल्कुल छोटी छोटी लोई ही हम बना रहे हैं। तो इस तरह से बस हाथों से प्रेस कर दीजिए इसे थोड़ा सा और अब हम इसे बेलेंगे तो सारी लोई जो है आप इसी तरह से तैयार कर लीजिए। तो चलिए अब हम इसे बेलेंगे और हमें इसे थोड़ा सा पतला ही बेलना है और इसको बेलने के लिए मैं बिल्कुल भी सूखा आटा नहीं लगा रही हूँ क्योंकि हमने इसके लिए टाइट आटा लगाकर तैयार किया था, तो आप इसे आसानी से बेल सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी गुजिया बनाएंगे। गुजिया बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक गुजिया मेकर लिया है और इससे आप गुजिया बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपके पास गुजिया मेकर नहीं है तो आप गुजिया कैसे बनाएंगे वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी। तो चलिए इसके किनारों पे हम थोड़ा-थोड़ा पानी लगा देंगे। पानी लगाने से क्या होता है कि जब हम इसे बंद करेंगे तो ये अच्छे से लॉक हो जाएगी, गुजिया बिल्कुल भी नहीं खुलेगी, अच्छे से चिपक जाएगी। तो इस तरह से किनारों में इसके आप इस तरह से थोड़ा सा पानी लगा दीजिए और बस इसके बाद हम इसके अंदर ये stuffing जो हमने तैयार की है वो stuffing हम इसके अंदर रखेंगे। और इसके अंदर stuffing ना तो आपको कम भरनी है और ना ही बहुत ज़्यादा भरनी है। अगर कम भरेंगे तो अच्छे से टेस्ट ही नहीं आएगा और अगर आप इसमें stuffing ज़्यादा भर देंगे तो गुजिया जब आप फ्राई करेंगे तो वहाँ पे गुजिया फट सकती है। तो आप stuffing देख कर ही भरिए। तो चलिए इसे इस तरह से फिर प्रेस कर दीजिए बहुत अच्छे तरीके से और ये जो फालतू आपको इस तरह से ये आटा दिख रहा है इसे हम निकाल देंगे और बहुत ही आराम से अब हम इसे खोलेंगे और गुजिया तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। और ये बिल्कुल भी नहीं खुलती है जब आप इसे फ्राई करेंगे। चलिए इसी तरह से हम सारी गुजिया तैयार कर लेंगे और इसे मैं इस तरह से एक प्लेट में रख देती हूँ। और अब मैं आपको बिना सांचे के गुजिया आप कैसे बना सकते हैं अब हम वो देखेंगे। तो चलिए दो तरीके से मैं आपको सिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पर हमने एक पतली रोटी बेल ली है और इसके किनारों में हम इस तरह से थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि जब हम इसे बंद करेंगे तो अच्छे से लॉक हो जाएगी। और अब हम इसके अंदर stuffing रखेंगे। तो stuffing आपको बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो चम्मच मैंने stuffing के रख दिए हैं और अब हम इसे उठाकर इस तरह से बंद कर देंगे। तो आप stuffing को बाहर बिल्कुल भी मत निकलने दीजिए और इस तरह से हाथों से इसके किनारों को बढ़िया सा पहले प्रेस कर लीजिए। और यहाँ पर मैंने एक फोक लिया है, फोक से इसके किनारों को बढ़िया सा प्रेस कर दीजिए और बिना सांचे के दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से गुजिया तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह भी आप गुजिया बना सकते हैं। तो चलिए बिना सांचे के गुजिया बनाने का दूसरा तरीका देखते हैं। तो देखिए पतली रोटी मैंने बेल ली थी और उसके बाद इस तरह से इसके अंदर stuffing रख दी है। Stuffing रखने के बाद इसके किनारों को आप इस तरह से हाथ से प्रेस कर दीजिए। आप चाहें तो इसके किनारों में थोड़ा सा पानी भी लगा सकते हैं, तो मैंने पानी नहीं लगाया है। इस तरह से हाथ से प्रेस कर दीजिए और अब हम इसे उठाएंगे और इसको इस तरह से किनारों से मोड़ेंगे। तो देखिए प्रेस करना है और आपको इसे मोड़ना है।
इस तरह भी आप गुजिया तैयार कर सकते हैं दोस्तों। ये भी बहुत ही आसान तरीका है। अगर आपके पास गुजिया मेकर नहीं है तो आप इस तरह से आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो चलिए सारी गुजिया तैयार कर लेते हैं, उसके बाद हम इन्हें फ्राई करेंगे। गुजिया को फ्राई करने के लिए हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमने मीडियम फ्लेम पे गर्म कर लिया है और उसके बाद आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए। लो फ्लेम पे ही हमें गुजिया को फ्राई करना है, तभी गुजिया एकदम खस्ता बनकर तैयार होती है दोस्तों। तो गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। तो यहाँ पर हमने गुजिया डाल दी है और अभी हमें इसे बिल्कुल भी नहीं चलाना है। थोड़ी देर के लिए गुजिया को फ्राई होने दीजिए, उसके बाद हम इन्हें थोड़ा सा चला देंगे। तो चलिए अब हम इसे पलट देंगे क्योंकि ये थोड़ा सा फ्राई हो चुकी थी और जब इनमें बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाएगा तब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे और एकदम खस्ता होने तक हमें इसे फ्राई करना है। और इसको फ्राई होने में दोस्तों थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि हम लो फ्लेम पे इन्हें फ्राई कर रहे हैं। तो चलिए इसे चलाते हुए फ्राई कर लेते हैं, उसके बाद हम बाकी की गुजिया को भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गुजिया का कलर कितना सुंदर हो गया है और गुजिया बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है दोस्तों। अगर आप चंद्रकला गुजिया की रेसिपी देखना चाहते हैं तो उसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड की है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं हर तरफ से गुजिया अच्छे से फ्राई हुई है, यानी कि हर तरफ से बहुत ही बढ़िया कलर गुजिया में आया है। तो चलिए बस हम इसे तेल में से बाहर निकाल लेंगे और जो बाकी की गुजिया है उसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। गुजिया बहुत ही खस्ता बनकर तैयार हुई है और ये 15 से 20 दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। इसे ठंडा होने के बाद आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर के अंदर भर कर रख लीजिएगा, तो आप इसे इंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए बाकी की गुजिया को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया गुजिया बनकर तैयार हुई है। मिलते हैं दोस्तों एक नई और आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.